सबसे बड़ी बाधा हमारे पैटर्न्स, हमारे मनोशरीर यंत्र के pattern. Pattern यानी आदतें। कुछ लोगों में fire pattern होता है। fire pattern यानी कि उनको हर छोटी छोटी बात पर गुस्सा आता है, दिन भर वो गुस्सा ही करते रहते, वो pattern ही हो गया, दिन भर गुस्सा चल रहा है। ऐसे लोग कभी कभार गुस्सा नहीं करते। कुछ लोग होते हैं कभी कभी गुस्सा करते हैं, और कुछ लोग होते हैं कभी कभार गुस्सा नहीं करते क्योंकि गुस्सा चलते ही रहता है। तो कहा जाता है fire pattern है इस पर्सन का। दूसरे का कायर, कायर यानी वो डरा हुआ ही रहता है हमेशा, सहमा सहमा सा ही होता है, लोगों के बीच में बोल ही नहीं पाता, हमेशा पीछे रहता है, कायर pattern. तीसरा Liar pattern, झूठ ही बोलते रहता है, उसको habit पड़ गई, जरूरत नहीं है तो भी झूठ बोलते रहता। कोई मिला तो अरे हमारे घर नहीं आए बहुत, आज मैं शाम को आ रहा हूँ, उसको पता भी होता है मैं जाने वाला नहीं हूँ, मगर habit ही है, उसको habit ही पड़ गई है झूठ बोलने की। किसी ने कहा छुट्टा, छुट्टा नहीं है, वो ऐसा निकल जाता है, habit की वजह से निकलता है। ऐसा बोल सकते हो छुट्टा है मगर मुझे भी चाहिए, मैं नहीं दे सकता, बात खत्म। मगर चूंकि वो habit बढ़ गई है तो वो निकलते ही रहते, शब्द निकलते ही रहते, झूठ निकलते ही रहता, तो Liar pattern बोलते हैं। एक pattern है Blaster. Blaster pattern यानी कि ये लोग कुछ बोलते नहीं है और एक दिन बड़ा विस्फोट करते हैं। दिन में छोटी छोटी घटनाएं होती, चुप रह जाते, चुप रह जाते, चुप, फिर अचानक एक दिन ब्लास्ट होते हैं और उस दिन बहुत कुछ कर डालते हैं, उसको बोलते Blaster pattern है। एक होता है Blamer pattern. Blamer यानी मैंने ये काम क्यों नहीं किया, क्योंकि वो आ गया था, क्योंकि उसने वो काम नहीं किया, क्योंकि बारिश हो गई थी, क्योंकि ऐसा, किसी न किसी पर इल्ज़ाम लगाना है, Blamer pattern बोलते हैं। क्यों मैं नहीं कर पाया, क्यों मैं खुल नहीं पाया जीवन में, क्यों नहीं खिल पाया, कोई और कारण है, और उनके पास कारण हमेशा होता है, कोई तो है जिसकी वजह से मैं अटका हुआ हूं, उसको कहते हैं Blamer pattern. Breaker pattern यानी जिसके काम हमेशा अपूर्ण रहते हैं, काम शुरू करता है फिर ब्रेक हो जाती है, काम शुरू होता है ब्रेक हो जाती है, सभी काम आधे आधे लटके रहते बीच में, तो उसको कहा जाता है Breaker pattern. एक होता है माइजर pattern, कंजूस का pattern. ऐसा इंसान हमेशा कंजूसी से जीता है, सिर्फ पैसे से नहीं, उसका असर सभी लेवल पर होता है। वो हंसेगा भी तो भी पूरा नहीं हंस पाएगा, उसमें भी कंजूसी करता है, वो भी इंस्टॉलमेंट में हंसता है कि अभी हंस ले थोड़ा, अभी घर जाके हंसेंगे बाकी। ऐसे लोगों की वजह से तो फिर लाफिंग क्लब्स वगैरह शुरू होती है कि लोग नहीं हंस पाते हैं, तो फिर कोई जोर जबरदस्ती से कोई क्लब खोलता है, उसमें उनको बुलाता है, उनसे हंसवाता है, तब जाके वो थोड़ा खुल पाते हैं। तो माइजर pattern होता है, कंजूस का pattern होता है। और फिर ये सब पैटर्न्स बाधा डालते हैं। एक और pattern है काउंटर pattern. काउंटर यानी जो नेगेटिव है पहले उसको काउंट करते हैं, इकतीस दांत है वो ध्यान में नहीं जाता है, एक दांत जो टूट गया है उस पर जुबान बार बार जाती है। ये नहीं है बार बार दिखता है, ये नहीं है मेरे जीवन में, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है। यानी वो बगीचे में जाएगा तो पहले कांटे देखेगा, फिर बाद में फूल देखेगा। अगर पहले कांटे देखोगे तो फूल फूल नहीं लगते, और अगर कोई पहले फूल देखता है तो कांटे ज़्यादा नहीं चुभते। जब आप पहले positive साइड देखते हो किसी चीज़ की तो फिर नेगेटिव उतनी बुरी नहीं लगती, मगर पहले ही नेगेटिव देखते हो तो positive positive लगती नहीं। तो काउंटर pattern जिनका हो गया है वो नेगेटिव काउंट करते हैं। आप हमेशा ये करना, जब भी काउंटिंग के समय पहले positive क्या है वो देखना, इस तरह की आदत डालना। आनंद आए तो उस पर शक मत करना, दुख आए तो उस पर जरूर शक करना। मगर उल्टा होता है, दुख आया तो हाँ ये तो परमानेंट है, हमको मालूम है, उस पर डाउट किसी को आता ही नहीं। दुख आया ये तो पक्का है, ये तो हमेशा रहता है। और आनंद आया तो ये शायद टेम्परेरी रहेगा। आनंद पर तो हमेशा डाउट आता है। और ठीक उल्टा है, आप खुद आनंद हो, अगर अपने आप को जानने लग जाओगे, आपका होना आनंद है, आनंद परमानेंट है, अगर पक्का हो जाए, अगर उस दृष्टिकोण से देख पाओ जिस दृष्टिकोण से आपको देखने के लिए कहा जा रहा है, तो आनंद पर डाउट नहीं आएगा। मगर ठीक उल्टा होता है, कोई कहता है आपसे कि आपको पसंद करता है, प्रेम करता है, तो हम बार बार पूछते, रोज पूछते कि तुम मुझसे प्रेम करते हो क्या, करते हो क्या, पूछ पूछ कर प्रेम को मार डालते। क्यों डाउट क्या था, पता नहीं कल तो करता था आज भी करता रहेगा कि नहीं, कल तो पसंद करता था आज करता है कि नहीं, तो बार बार पूछते रहते, बार बार पूछते रहते। सामने वाला भी परेशान उसके उस पूछने की वजह से परेशान हो जाता है, उसका प्रेम खत्म हो जाता है, क्योंकि उस पर डाउट है, हमेशा डाउट है। कोई आके किसी की चुगली करता है तो हमें डाउट नहीं आता है, हाँ वो बुरा ही रहेगा। कोई किसी अच्छा ही करता है तो हमें डाउट आता है, नहीं उतना अच्छा नहीं रहेगा जितना बोल रहा है। तो ये मन की हैबिट पड़ गई है। ये सारे पैटर्न्स टूटे, ये पैटर्न्स है जो खुलने में खिलने में बाधा है। जब डर आए, अंधेरे में जाने का डर लग रहा है, कोई लोगों का डर लग रहा है, कहीं ये घटना ना हो जाए, फ्यूचर का कोई डर लग रहा हो, मौत का डर लग रहा हो, ऐसे डर जब लगते हैं तो एक वाक्य बताया जाता है, एक मंत्र की तरह ही आप ले सकते हैं। मंत्र क्या है? जब भी डर आए, अंधेरे में जा रहे हो, कहीं नई जगह पर जा रहे हो, नए लोगों के बीच में जा रहे हो, तो मंत्र याद रखना, अपने अंदर ये पंक्ति दोहराना, वाक्य दोहराना और इस वाक्य की शक्ति देखना। वाक्य है, I am God's property, no evil can touch me. यानी मैं ईश्वर की दौलत हूं, कोई गलत शक्ति मुझे छू नहीं सकती। टच पर आप विशेष टच करना, क्योंकि ये कहते ही आपके चारों तरफ एक तरंग तैयार होती, एक वाइब्रेशन तैयार होती है, और वो किसी भी गलत चीज को आपकी तरफ आने नहीं देती। कई लोग डरे डरे से जीते, पता नहीं मेरे साथ क्या होगा, अटैक होगा, ऐसा होगा, वो डर डर कर ही जाते।
उनकी बॉडी लैंग्वेज ही बताती है कि ये डरे हुए लोग हैं। मगर जब आप ये पंक्ति दोहराओगे, आपके अंदर एक नया विश्वास जागृत होगा। इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, कहीं जा रहे हो जहाँ डर आया है, I am God's property, no evil can touch me. ये पंक्ति एक मंत्र, एक वाक्य, वाक्य शक्ति देखना दोहराने के साथ क्या होता है। और असफलता का डर आए तो दूसरी पंक्ति याद रखना, जिसमें पहला पार्ट सेम है, आई एम गॉड्स प्रॉपर्टी। अगला पार्ट क्या है? My success is assured. I am God's property, my success is assured, यानी मेरी कामयाबी निश्चित है। मैं ईश्वर की दौलत हूं, मेरी कामयाबी निश्चित है। जब आप ये दोहराओगे बार-बार तो देखोगे वो उस शक्ति का संचार आपके अंदर होने वाला है।
महा आसमानी निवासी शिविर मनन आश्रम पर आयोजित किया जाता है। इस पाँच दिवसीय शिविर में खोजी केवल सत्य श्रवण द्वारा आत्म साक्षात्कार की मंजिल तक पहुँचता है। इस यात्रा में खोजी कुछ नियमों और वचनों का पालन करते हुए हर दिन अंतिम सत्य की तरफ बढ़ते जाता है। स्व अनुभव की इस यात्रा में खोजी को मैं कौन हूं, इस पृथ्वी पर क्यों आया हूं, मोक्ष यानी क्या, क्या मोक्ष इसी जीवन में संभव है, इन सवालों के जवाब अनुभव से प्राप्त होते हैं। Sirshree बहुत ही सीधे और सरल शब्दों में आज की भाषा में अंतिम सत्य को उजागर करते हैं। अब आइए हम एक खोजी से इस शिविर के बारे में उनके अनुभव जानें।
Happy thoughts.
यस,
कितनी बड़ी कृपा है कि हमारे यहाँ Sirshree है, नहीं तो क्या क्या मिल सकता था। कहाँ कितने लोग कहाँ कहाँ भटक रहे हैं, कितने सवाल लेके जन्मों जन्मों के, बयान नहीं कर सकता Sirshree. कितने सारे ध्यान करो, क्या करो, कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन जो आप शब्दों में एक समझ देते हैं, और वो समझ से लेकर अगर आप कुछ भी पढ़ लो तो समझ में आता है कि नहीं, वही इशारा है, वहीं पे जा रहे हैं हम लोग।
यस,
वो जो मैं बार बार बड़ा तो दिखता है, लेकिन वो छोटा मैं दिखता नहीं कभी। मैं अच्छा अभ्यासक हूँ, मेरे पास बहुत सारा ज्ञान है, लेकिन ये मैं छोटा सा कहीं रहता है। मैं सेवा कर रहा हूँ, मैं सोशल, अ, सर्विस कर रहा हूँ, मैं दान कर रहा हूँ, लेकिन ये मैं फिर भी आता ही है। ये निकालने की समझ सिर्फ आप ही दे सकते हैं Sirshree. ये बहुत बड़ी कृपा है।